Leukotrienes inhibitor, MET pathway inhibitor. तो उससे पहले हमको थोड़ा बेसिक जानते हैं कि ल्यूकोट्राइन्स बनता कैसे है, उसका पाथवे हमको जब भी समझ आएगा, उसके ड्रग्स हमको तभी समझ आएंगे। तो जो फॉस्फोलिपिड होता है उससे क्या बनता है, एराकिडोनिक एसिड, एराकिडोनिक एसिड बनती है with the help of enzyme phospholipase A two. और जब एराकिडोनिक एसिड होती है तो यहाँ पे क्या होता है, on the basis of enzyme, अगर एंजाइम कॉक्स हो तो क्या बनता है, प्रोस्टाग्लैंडिन। अगर एंजाइम एल ओ एक्स लॉक्स हो तो क्या बनता है, ल्यूकोट्राइन्स। ल्यूकोट्राइन्स जब बनता है वो जाके फिर अपने रिसेप्टर पे जाके अटैच हो जाता है, ल्यूकोट्राइन्स रिसेप्टर पे जाके अटैच होता है। उसके बाद जो ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर जाके अटैच होता है और फिर क्या कराता है, ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन। और वही मेन कारण क्या होता है, अस्थमा में क्या हो जाता है, मेनली ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन। अगर मैं इस पाथवे को रोक दूँ तो जो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन होता तो वो नहीं होगा और जो मेन प्रॉब्लम थी हमारी सोल्व हो जाएगी। तो फर्स्ट स्टेप में हम जो फॉस्फोलाइपेज एंजाइम था इसको रोक सकते हैं। इसको जो रोकते हैं उसको जो उन, उन ड्रग्स का नाम होता है स्टेरॉइड, स्टेरॉइड यूज़ कर सकते हैं। जो यहाँ पे जो लोक्स था इसको जो इनहिबिट करते हैं उस एंजाइम का नाम होते हैं जी ल्यूटन। जो यहाँ पे रिसेप्टर पे ब्लॉक करने से रोकता है उसको बोलते, उनके जो ड्रग्स होते हैं उनमें लास्ट में आता है लुकास्ट। उसमें कौन सा होता है, जाफिर लुकास्ट और द मोंटी लुकास्ट, दो आते हैं उसमें, जाफिर लुकास्ट और मोंटी लुकास्ट। जाफिर लुकास्ट आता है और उसमें मोंटी लुकास्ट आता है, प्लस मोंटी लुकास्ट। ओके, तो ये थे ल्यूकोट्राइन्स में यूज होने वाले ड्रग्स। ओके, अब हमने देख लिए। अब आएगा कि जो स्टेरॉइड होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, यानी कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड होते हैं, उनके बारे में थोड़ा बात कर लेंगे। यानी कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड, कोर कॉर्टिकोस्टेरॉइड कौन-कौन से होते हैं उनके बारे में देख लेते हैं एक बार। कॉर्टिको कॉर्टिकोस्टेरॉइड कौन कौन से होते हैं उसमें? काफ़ी होते हैं, जैसे मैं एक दो एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, वैसे बहुत सारे होते हैं। बैक्लो मिथासोन होता है, बोडोसोनाइड होता है, और साइक्लेसोनाइड होता है। तो जो हम ये ल्यूकोट्राइन्स देते हैं, ये हम कौन से रूट से देते हैं? अगर हम इनको इनहेलेशन रूट से देते हैं तो 95 परसेंट क्या हो जाते हैं, स्टिक हो जाते हैं हमारी एपिथेलियम पे। केवल 5 परसेंट ही जो होते हैं वो ब्रोंकस तक पहुंच पाते हैं। उसकी वजह से क्या कोज हो जाता है, इम्यूनोसप्रेशन कोज हो जाता है और उसकी वजह से कैंडिडिआसिस हो जाता है। तो अब जब कैंडिडिआसिस हो जाता है तो उसका ट्रीटमेंट क्या होता है, उसका जो ट्रीटमेंट होता है कैंडिडिआसिस का वो भी हमको पता होना चाहिए। कैंडिडिआसिस का ट्रीटमेंट होता है टॉपिकल निस्टैटिन, निस्टैटिन, निस्टैटिन इसका ट्रीटमेंट होता है। और अगर हम गार्गलिंग करें तो जो मेन जो प्रॉब्लम आ रही थी स्टिकनेस की, यानी कि जो 95% स्टिक होता है हमारे एपिथेलियम पे, वो सही हो जाती है। और एक हमने जो लास्ट में जो देखा था हमने साइक्लेसोनाइड, सिक्लेसोनाइड, ये क्या होता है, ये प्रोडक्ट्स हैं, यानी कि ये जाके ब्रोंकस पे ही एक्टिवेट होता है। तो इसका ये सबसे अच्छी इसकी ये बात है। तो हमने फर्स्ट हम ब्रोंकोडायलेटर ख़त्म कर दिया, हमने ल्यूकोट्राइन्स पाथवे इनहिबिटर ख़त्म कर लिया। अब हम बात करते हैं मास्ट सेल स्टेबलाइजर के बारे में। थर्ड, मास्ट सेल स्टेबलाइजर, यानी कि जो मास्ट सेल को स्टेबलाइज करे, अगर मास्ट सेल स्टेबलाइज होगी तो उसकी वजह से ल्यूकोट्राइन्स रिलीज नहीं होंगे, ल्यूकोट्राइन्स रिलीज नहीं होंगे तो ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्शन नहीं होगा और जो हमारी मेन प्रॉब्लम होती वो सही रहेगी। इसके अंदर जो ड्रग्स आते हैं वो आते हैं सोडियम क्रोमोग्लाइकेट। कौन से ड्रग्स आते हैं इसके अंदर? सोडियम क्रोमोग्लाइकेट। और कौन से आते हैं इसमें? नीडोक्रोमिल, नीडोक्रोमिल आते हैं इसके अंदर। और आपको पता है जैसे कि जो जितने भी ड्रग्स थे ब्रोंकोडायलेटर के अलावा ये सब यूज कहाँ होते हैं? प्रोफाइलैक्सिस में यूज होते हैं, सीधे प्रोफाइलैक्सिस में यूज होते हैं। अब लास्ट बचा हमारे पास एक जो मोनोक्लोनल एंटीबॉडी वाला ड्रग्स है वो है ओमेलिजुमैब, ओमेलिजुमैब, ओमेलिजुमैब लास्ट ड्रग बचा है। ये भी क्या प्रोफाइलैक्सिस के लिए यूज होता है और इसको हम क्या कैसे देते हैं? सबक्यूटेनियस देते हैं, सबक्यूटेनियस हम इस ड्रग को देते हैं।
सब क्यूटेनियस हम इस ड्रग्स को देते हैं। और मोनोक्लोनल एंटीबॉडी किसके अगेंस्ट बनाता है? आईजीई, आईजीई अगेंस्ट। ओके, तो हमने देखा जो अस्थमा में यूज होने वाले ड्रग्स, पहला ग्रुप था ब्रोंकोडायलेटर, दूसरा था ल्यूकोट्राइन्स पाथवे इनहिबिटर, थर्ड था मास्ट सेल स्टेबलाइजर और फोर्थ था ओमेलिजुमैब। तो गाइज वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताना, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि आगे भी मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लेके आऊँगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you.